नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। दोस्तों, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। जी हाँ, आज की वीडियो में बारिश के मौसम में आपकी त्वचा में नमी आ जाती है और यह हमारी त्वचा को प्रभावित भी कर सकती है। ऐसे में कुछ मामूली बदलाव और आयुर्वेदिक साबुन के इस्तेमाल से त्वचा की ताजगी बरकरार रखी जा सकती है। आइए बिना पहेली बुझाए जान लेते हैं कि कैसे आपको बारिश के मौसम में त्वचा को ग्लोइंग चमत्कार बनाए रखे रहना देना है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप इस मौसम में जो भी साबुन इस्तेमाल कर रहे हैं वो आयुर्वेदिक होने चाहिए। ये आपको कहीं से भी मिल सकते हैं आसानी से। आयुर्वेदिक और हर्बल साबुन आपकी त्वचा के लिए पीएच बैलेंस को प्रभावित करता है और यह आपके शरीर की सौम्यता और अशुद्धियों को दूर कर देते हैं। इस मौसम में बैक्टीरिया और गंदगी से बेहद ज़रूरी है। यह साबुन आपकी त्वचा में नमी को बरकरार रखते हैं और इसे रेजुनेट करते हैं। चलिए दोस्तों, आइए जान लेते हैं कि वह कौन-कौन से साबुन हैं जिनका हमें इस्तेमाल इस बारिश के मौसम में करना है। जी हाँ दोस्तों, आपका वक्त ज़ाया न करते हुए गुलाब के पत्तियों का आपको साबुन का इस्तेमाल कर सकती हैं। गुलाब के सत्वों से बना साबुन त्वचा के प्राकृतिक नमी बरकरार रखता है और आपकी चमक और निखार को भी लाता है। गुलाब का तेल और पंखुड़ियाँ त्वचा के दाग धब्बों को दूर करती है। मानसून में लेवेंडर साबुन का इस्तेमाल किया जा सकता है। इससे जीवाणु रोगी गुण त्वचा में हो रही जलन और खुजली को दूर करते हैं। इसकी खुशबू ताजगी और सुकून का एहसास कराती है। आप हमेशा तरोताजा नजर आएंगे। चारकोल साबुन तैलीय और मिश्रित त्वचा के लिए मानसून में बहुत अच्छा विकल्प माना जाता है। साबुन में मौजूद एक्टिवेटिंग बेम्बू चारकोल गंदगी, टॉक्सिन और अशुद्धियों को दूर कर कर त्वचा के रोकथाम के छिद्रों को खोल देते हैं। यह मुहासे दाग धब्बों को भी दूर करते हैं। पपीता और खीरा युक्त साबुन सभी प्रकार की त्वचा के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। यह त्वचा में मृत कोशिकाओं को हटाकर रोम छिद्र को खोल देता है और यह मुहासे को नियंत्रित कर कर दाग धब्बे को भी कम कर देता है। इसके इस्तेमाल से त्वचा कोमल हो जाती है। यह त्वचा में नमी बरकरार रखता है। जी हाँ दोस्तों, यह त्वचा को गोरा और मुलायम भी बनाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज ही आप बिना समय गवाए आयुर्वेदिक स्टोर पर जाइए और साबुन खरीद लाइए। जी हाँ दोस्तों, आयुर्वेदिक आपके लिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट माना जाता है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए टिप्स एक नए वीडियो के साथ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि हमें ऐसी वीडियोस बनाने की बहुत ज़्यादा प्रेरणा मिलती रहती है।